नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से हमारे YouTube channel AJ classes पे। और उम्मीद है कि आप अपनी प्रिपरेशन का मूड बना चुके होंगे और सैंतीस हज़ार पोस्टों में एक पोस्ट आपको चाहिए होगी और आप सपने भी देखने लगे होंगे कि हाँ भाई कैसी वर्दी होगी, ये होगा, वो होगा, ऐसे वैसे दुनियादारी सब कुछ भूमिका आपने तैयार कर ली होगी। भूमिका तैयार करना बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है और तैयार करने के बाद ये भी तो डिसाइड करना भाई पढ़ना किससे है। पता है यूट्यूब की बीमारी क्या है कि यहाँ पर हर एक बंदा पढ़ा रहा है, जो क्वालिफाई है नहीं है सब पढ़ा रहे हैं, सबको लगता है कि हम बना देंगे। अब आपको भी पता है कि वही इंसान आपको वहाँ तक ले जा सकता है जो वहाँ तक गया हो, ठीक है। यदि मान लो आपको कहीं जाना है, मान लो दिल्ली जाना है और आप उस इंसान के साथ जा रहे हो जिस जो कभी अपने घर से बाहर नहीं गया, क्या वो आपको दिल्ली पहुंचा पाएगा? नहीं पहुंचा पाएगा भाई। जो इंसान डेली जाता है वो पहुंचा पाएगा। तो इसी तरह मैं आपके सामने आया हूं और क्वालिफिकेशन सबको लगभग पता है, यूपीएसआई क्वालिफाई, यूपीपी, यूपीपीसीएस प्री दिया है, यानी मेंस मैंने लिखा है और कांस्टेबल निकाले, रेलवेज निकाले, मैंने वही एग्ज़ाम यानी आप यहाँ पर रखा है जो आपके काम के हैं, ठीक है। यूपीएसआई और अभी और एक एग्ज़ाम क्वालिफाई किया है तो उस पर भी थोड़ा सा विचार करेंगे। आपको पता होना चाहिए, इसलिए मैंने पेज पे लिखा है क्या मैं योग्य हूँ आपको पढ़ाने के, कि आप मेरे ऊपर अपनी जिम्मेदारी डाल सकते हैं कि मैं आपको क्वालिफाई करवा दूंगा। हर एग्ज़ाम में जितने भी बड़ी मुश्किल से ढूंढ, जो एक सबसे गंदी आदत मेरी ये है कि मैं कभी भी अपने एडमिट कार्ड, रिटर्न, फिजिकल कभी मैं सेव करके नहीं रखता हूँ। बड़ी मुश्किल से यदि मैंने सेव कर लिया तो बात अलग है, नहीं तो ये सबसे बड़ी खराब खराब आदत है। अब तो यूट्यूब है तो कहीं अपना कहीं ना कहीं मैं कर देता हूँ, तो कुछ हद तक मैं ढूंढा ढूंढा तो मुझे मिल गया और मुझे लगता है कि उतना पर्याप्त होगा आपको, ठीक है। तो वैसे तो आप सब कुछ जानते हैं, फिर भी आपकी तसल्ली के लिए मैं दिखा देता हूँ। ये है यूपी कांस्टेबल, देख लिए यूपी कांस्टेबल 2018 वाली जो एग्ज़ाम हुई थी और 2015 वाला मुझे नहीं मिला, 2018 वाला हुआ था। 2018 में ए, मेरा जो फिजिकल पड़ा था वो देख लो, यहाँ पर पड़ा था। ए भाई एक मिनट, भाग क्यों रहा है, हाँ ये देखो यहाँ पर पड़ा था, ये अपने मेरे कानपुर में ही पड़ा था। मुझे लग रहा है कि उस समय मैं प्रेजेंट टाइम हॉस्टल में था और शाम को रात में 11 बजे के आसपास क्या बोलते हैं, हाँ सुबह शायद आया था, नहीं रात में 11 बजे के आसपास मैसेज आया था कि आप रिटर्न क्वालिफाई हो गए, फिजिकल के लिए एलिजिबल हो गए और आपको सुबह रिपोर्ट करना है। तो वहीं से मैं लखनऊ से अपना अपना बोरिया बिस्तर बांध के फिर सुबह ही भागा था 4 बजे, मुझे याद है वो। और परमिशन नहीं मिल रही थी कि नहीं आप जा नहीं सकते। फिर मैंने बड़ी मुश्किल से मेडिकल वेडिकल लगाया और फिर एकेडमी से निकला था, ठीक है। तो ये कांस्टेबल है, यदि आप कांस्टेबल का एग्ज़ाम देंगे तो ज़ाहिर सी बात है आप ऐसे जेन्युइन बंदे से पढ़ेंगे जिसने ये एग्ज़ाम क्वालिफाई किया और एक बार नहीं तीन बार क्वालिफाई किया है। तीनों बार का मैं ढूंढूंगा, पता नहीं मिल पाएगा नहीं, एक बार का दिखा दिया। इससे बड़ा एग्ज़ाम मैंने क्वालिफाई किया अभी प्रेजेंट टाइम ही, फॉरेस्टर का एग्ज़ाम जो पेट के अकॉर्डिंग हो रहा था। और आपको पता है पेट में मेरा you are eligible for the main examination under the advertise, ये ठीक है। ये कौन सा है भाई? फॉरेस्टर का हो रहा, जो वन दरोगा जिसे हिंदी में बोलते हैं। अभी तीस तारीख का एग्ज़ाम है। थोड़ा इंटरेस्ट मेरा है नहीं इतना कि मैं इसको दूँ, क्योंकि मैं ऑलरेडी अपनी टीचिंग लाइन में सेट हूँ, पर फिर भी आया है तो दे लूँगा, ठीक है। उसमें भी पेट में आपको पता है कट ऑफ ठीक ठाक गई थी, पचहत्तर सेवेंटी फाइव सेवेंटी सिक्स के आसपास कट ऑफ गई थी। उससे ज़्यादा नंबर होंगे तभी मेरा आएगा, अन्यथा आएगा नहीं। तो पेट में भी मेरे धुआंधार नंबर थे, ठीक है। तो उस हिसाब से ये मेरा आया। उन्नीस हज़ार लड़के चुने गए उन्नीस लाख में से, तो सोच लो कितना क्या हिसाब रहेगा। थोड़ी बहुत योग्यता है ऊपर वाले ने दी है तो कम से कम है। इसके बाद सबसे बड़ा आप ये लीजिए यूपीएसआई मेरा, मैंने इस तरह का वीडियो भी अपने चैनल पर अपलोड किया है। मेरा यूपीएसआई में सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ, मैंने बताया था भाई, मेरिट से कोई दिक्कत नहीं थी, मेरा फिजिकल ही प्रॉब्लम था। फिजिकल यानी मैं हॉस्पिटलाइज हो गया था और कहते हैं ना नियति, तो ये मेरा यहाँ पर कुछ, कुछ दिया हुआ है। ये वाला, ये, ये वाला भैया मेरा दौड़ का है, ठीक है, ये वाला दौड़ का है और ये वाला मेरा शायद उसका है रिटर्न एग्ज़ाम का, ठीक है। तो हाँ ये रिटर्न का है, जब मैं जिस सेंटर पे गया था गोरखपुर में मेरा सेंटर था, तो ये मेरा रिटर्न का है और ये मेरा दौड़ का फिजिकल का था। और फिजिकल मेरा शायद <clears throat> अट्ठाईस मार्च, हाँ अट्ठाईस मार्च गोरखपुर में ही था, ठीक है। अट्ठाईस मार्च सही हूँ कि नहीं सही हूँ, हाँ ऐसे ही कुछ। और शायद अप्रैल में मेरा फिजिकल था छः तारीख को, हाँ याद आया, छः या सात को मेरा अप्रैल में फिजिकल था, और जहाँ मैं, मैं पहुँच नहीं पाया था क्योंकि मैं एक हफ्ते पहले जैसे मैं डीवी दे के आया मैं हॉस्पिटलाइज हो गया, क्लाइमेट चेंज हुआ थोड़ा सा आगरा यानी गोरखपुर से इधर उधर शिफ्ट होने में, और मेरे ऐसी तैसी हो गई, ठीक है। तो देख लीजिए भाई, योग्यता है ऊपर वाले दया से थोड़ा सा। और चैनल पे मैं एक्टिव क्यों नहीं था, क्योंकि मैं जाहिर सी बात मैं अपनी चीज़ों में थोड़ा बिजी था, मगर जब मुझे लगा कि नहीं अब vacancy आ रही है, बहुत सारे बच्चे जो इधर उधर भटकेंगे, कोर्सेस में पैसा बर्बाद करेंगे, किताबों बर्बाद करेंगे, क्यों ना एक सटीक डायरेक्शन बता दी जाए एक लड़के को कि भैया तुम्हें यहाँ भागना है, इधर उधर नहीं मरना है, बस इधर भागना है। और मैं आपको लिटरली बोलूँ, मैं कांस्टेबल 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 देखो अच्छा एग्ज़ाम है, पर इतना ज़्यादा टेंशन वाला एग्ज़ाम नहीं है। नॉर्मल सी मैथ पढ़ो, नॉर्मल सी रीजनिंग, नॉर्मल सी जीएस, बस थोड़ा सा डेप्थ होनी चाहिए, आराम से क्लियर हो जाएगा। 200 प्लस स्कोर करो, चाहे आप जनरल कैटेगरी हो, आराम से क्लियर हो जाए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसलिए चैनल सब्सक्राइब करवा लेना, यानी कर लेना, और अपने दोस्तों से भी करवा लेना कि भाई एजे पढ़ाएगा और हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, बस तसल्ली से थोड़ा देख लेना, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू सो मच. उम्मीद करूंगा कि आपको इससे थोड़ी बहुत संतुष्टि मिल गई होगी। Okay, thank you so much.